हेलो एवरीवन, मेरे चैनल Dear Life में आप सभी का स्वागत है। तो आज का ये जो एपिसोड है ये कुछ यूनिक है, कुछ खास है, क्योंकि आज के इस एपिसोड से हम जानेंगे कि हमारे इतिहास के बारे में और ऐसे कितने हमारे देश में मॉन्यूमेंट्स हैं जिनको जान करके, समझ करके हम जान सकते हैं कि हमारी हिस्ट्री क्या है, हमारा इतिहास क्या है।
हमारे जो धर्म में जो मंदिर होते थे तो एक तरह से वो एनर्जी सेंटर हुआ करते थे। उनका जो स्ट्रक्चर होता था वो इस तरह से होता था कि जो एनर्जी वहाँ पर कंजर्व हो और जो भी वहाँ पर विजिटर आए वो एनर्जाइज हो जाए।
हम्म।
दूसरा क्या है कि हम वहाँ पर मंत्र वगैरह बोलते हैं, भगवान की पूजा करते हैं तो मंत्र से पूजा करते हैं।
हम्म। हम्म।
तो मंत्र क्या होता है, एक साउंड एनर्जी होती है।
समझ गया।
वो साउंड एनर्जी आप देखिए कि जब हम बोलते हैं तो स्पीकर होता है, है ना।
हम्म।
स्पीकर में आगे छोटा मुंह होता है और आगे फिर वो जाके एक्सपेंड हो जाता है।
एक्सपांड हो जाता है जी।
मंदिर में उसका जस्ट रिवर्स होता है।
हाँ।
तो क्या होगा कि जब आप मंत्र बोल रहे हो और ऊपर जाके वो
हाँ हाँ।
मतलब एक तरह से कंसंट्रेट हो जाता है, और कंसंट्रेट होने के बाद में ऊपर क्या होता है कि जो कलश होता है वो सोने का होता है या मेटल का होता है।
हाँ हाँ। हम्म। हम्म हम्म हम्म।
मेटल का होता है तो जिस तरह से अभी हम इलेक्ट्रिकल एनर्जी जो होती है, साउंड को इलेक्ट्रिकल एनर्जी हम आप जो सुन रहे हैं, तो मैं जो बोल रहा हूँ ये इसमें रिकॉर्ड हो रहा है, तो वो इलेक्ट्रिकल एनर्जी में कन्वर्ट हो रहा है और इलेक्ट्रिकल एनर्जी को आप रिप्रोड्यूस करके और फिर वापस सुन सकते हैं।
हाँ हाँ जी। करेक्ट। हम्म।
तो उसी तरह मंदिरों में क्या है कि जैसे ही आपकी जो सारी एनर्जी कंसंट्रेट होकर ऊपर जाएगी और ऊपर जाकर फिर वो इलेक्ट्रोमैग्नेटिक वेव्स में कन्वर्ट हो जाएगी और इलेक्ट्रोमैग्नेटिक वेव में होकर और स्पेस में वो स्टोर हो जाएगी और उसका फिर जो यूनिवर्स है, तो जो भी हम प्रार्थना करते हैं, जो भी हम मन से सोचते हैं, बोलते हैं, सोचते हैं, हर एक का यूनिवर्स के ऊपर इफेक्ट होता है और उसी का वो रिजल्ट मिलता है।
हम्म। हम्म। अच्छा। अच्छा। हम्म हम्म। जी।
तो जो हमारे पुराने मंदिर बने होते थे वो इसी हिसाब से होता है। उसी में जो हम किसी भी डेटी की यदि पूजा करते हैं तो पूजा करने के पहले मंदिर बनाने के बाद में उसकी प्राण प्रतिष्ठा करते हैं।
हम्म। हाँ, करते हैं।
तो प्राण प्रतिष्ठा का मतलब यही है कि उसको लाइव कर देते हैं।
हम्म हम्म।
जैसे आपने मोबाइल खरीद लिया, इसमें सिम भी डाल दिया, लेकिन लाइव कब होती है?
हम्म।
जब वहाँ से जो भी सर्वर है, सर्वर से वो कनेक्ट हो जाता है जिसके भी सिम है।
हम्म। कनेक्ट होता है, अच्छा।
तो इसी तरह जब मंदिर को बना लिया आपने तो वो फिजिकल स्ट्रक्चर है, मोबाइल आपने बना दिया, उसके बाद में मूर्ति डाल दिया आपने, सिम भी डाल दिया, लेकिन उसको एनर्जाइज करना है, वो एनर्जाइज मंत्रों से होती है।
हम्म। हम्म।
और मंत्रों से जब वो एनर्जाइज हो जाती है तो यदि जैसे मैंने आपको अभी मैंने आपको कुछ भी कहा लेकिन मेरी आपसे जान पहचान नहीं है, तो मैं कुछ भी बोलूँगा तो वो आप इतना इग्नोर नहीं कर दोगे।
हम्म। जी। हम्म हम्म।
लेकिन जब मैं अपना इंट्रोडक्शन दूंगा तो मैं जो कहूँगा वो आप एक बार उसको कंसिडर करेंगे।
जी। जी।
तो वही चीज़ है कि जब एक पत्थर की मूर्ति है, अब आप उससे कुछ भी मांगोगे तो जब वो एनर्जाइज नहीं है तो कोई फर्क नहीं पड़ेगा, लेकिन यदि वो एनर्जाइज हो गई तो फिर उसका इफेक्ट बढ़ जाएगा।
हम्म। हम्म।
मोबाइल में भी यही है, आप बोलते रहो, लेकिन यदि आपने सिम एक्टिवेट नहीं किया हुआ है तो कुछ भी नहीं होगा, कहीं से कनेक्ट नहीं होगा।
जी। हाँ हाँ।
लेकिन यदि वो सर्वर से कनेक्ट हो गया तो जो भी आपका मैसेज जहां भेजना चाहते हैं वो जाएगा।
हो जाएगा। बहुत अच्छे तरीके से आपने ये साइंटिफिक तरीके से समझाया और मेरे अ, विचार में ऐसा लगता है कि बाकी जो लोग इस वीडियो को देख रहे हैं तो आपको ये जो ये विज्ञान है, जो लोग बोलते हैं ना मंदिर जाने से कुछ नहीं होता, क्यों मंदिर जाना चाहिए, मंदिर में क्या रखा हुआ है, तो ये उनके लिए एक बड़ा अच्छा संदेश है और बड़ी अच्छी सीख है इसमें। This is a very good learning कि जब आप मंदिरों में जाते हैं तो, और अगर आपने महसूस नहीं किया हो तो कभी करके देखिए, पुराने मंदिरों में कभी जाएंगे आप तो आपको वहाँ पर जाकर के जो मन में जो शांति मिलती है वो आपको कहीं नहीं मिलेगी। तो मेरे बारे में ये खास बात है, मैं किसी भी शहर में जाता हूँ सबसे पहले पूछता हूँ कि यहाँ पर पुराना टेम्पल कौन सा है।
सही सही।
जैसे जो जितने ज्योतिर्लिंग बने हुए हैं, है ना, तो हमारे जो इतने बारह ज्योतिर्लिंग बने हुए हैं, सौराष्ट्र सोमनाथम च श्रीशैलम मल्लिकार्जुनम उज्जैन्याम महाकालम ओंकारम ममलेश्वरम परल्याम वैद्यनाथम च डाकिन्याम भीमशंकरम सेतुबंधे तु रामेशम नागेशम दारुकावने वाराणसी तु विश्वेशम त्र्यंबकम गौतमी तटे हिमालय तु केदारम कृष्णेशम शिवालय।
हम्म हम्म।
तो ये जो सर जितने ज्योतिर्लिंग है ये अपने आप में ऊर्जा के स्रोत हैं, मैं भी ऐसा मानता हूँ।
नाम ही है ना ज्योतिर्लिंग।
नाम है ज्योतिर्लिंग प्रकाश
ज्योतिर का मतलब हो गया प्रकाश और लिंग का मतलब हो गया सिंबल।
जी।
तो they are the symbol of the light, और लाइट का मतलब वो एनर्जी हो गया।
हम्म। जी।
तो यदि आप किसी भी रेडियो एक्टिव चीज़ के पास में आप जाएंगे तो जिस चीज़ से रेडियो एक्टिव चीज़ कनेक्ट होती है उसमें भी रेडियो एक्टिविटी आ जाती है।
हम्म। हम्म।
यदि मैग्नेट है, अब मैग्नेट के पास में यदि आप रॉ आयरन को रख देंगे तो उसमें भी मैग्नेटिज्म आ जाएगा।
हम्म।
तो एनर्जी एक ऐसी होती है कि जैसे आप बिजली का तार आपने पकड़ लिया तो आपके ऊपर भी कलर करंट बह जाएगा, मतलब आप भी कंडक्टर ऑफ इलेक्ट्रिसिटी बन जाएंगे।
हम्म। करंट आ जाएगा। बहुत बढ़िया। हाँ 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 हाँ।
तो वही चीज़ है कि ज्योतिर्लिंग जो भी हैं तो they are energy centres, और उनकी जो लोकेशन है वो लोकेशन भी इस तरह से है कि यदि आप सारे ज्योतिर्लिंग को मिलाते हैं, है ना, तो एक सर्कल बनेगा, और वो सर्कल क्या है, इवोल्यूशन का सर्कल है।
जी।
जैसे एक शंख बनता है, आप शंख को देखें तो शंख में एक एक्सिस होता है जीरो, जीरो से फिर you circle हो गया, छोटा सर्कल, फिर बड़ा सर्कल, फिर बहुत बड़ा सर्कल, एंड में।
हम्म। जी। हाँ। हम्म। हम्म। हम्म।
तो इसी तरह जो यहाँ पर सेंटर है तो सेंटर है कैलाश, जहाँ पर घृष्णेश्वर है, जो कैलाश टेम्पल बना हुआ है औरंगाबाद में, तो वो इतना पुराना है कि आज की तारीख में कोई बता नहीं पाया कि वो मंदिर किसने बनाया।
जी। हम्म। जी। हम्म।
वो शिव जी का मंदिर कैलाश टेम्पल, और वो चट्टानों को काट के बनाया हुआ है।
हम्म। हम्म।
वहाँ से वो साइकिल शुरू होता है। तो जो पहला है वो घृष्णेश्वर है। जब वो साइकिल चलता है तो त्र्यंबकेश्वर आता है, भीमाशंकर आता है, एक साइकिल पूरा होता है।
अच्छा।
फिर दूसरा साइकिल आता है तो उसके अंदर गुजरात का आता है, गुजरात में सोमनाथ आता है और एक और दूसरा है नागेश्वर, है ना, इधर आता है।
हम्म। सोमनाथ। सौराष्ट्र में। हम्म। हम्म। हम्म।
और इधर हैदराबाद वाला आता है मल्लिकार्जुन।
ओमकारेश्वर। हाँ। मल्लिकार्जुन।
और उस साइकिल में आता है ओंकारेश्वर, महाकाल, इस तरह से।
महाकाल। हम्म।
फिर और साइकिल बड़ा होता है तो आता है रामेश्वरम और केदारनाथ, और एंड में फिर आता है वो अपना नेपाल का।
अच्छा। हम्म। हम्म हम्म, जी।
तो नेपाल में जाके एंड हो जाता है। जैसे बोलते हैं ना कि पांडव उनके पीछे गए तो केदारनाथ में उन्होंने पकड़ा और फिर सोमनाथ में जाके वो, तो ये एक पूरा एनर्जी सर्कल है।
हम्म हम्म। बहुत बढ़िया, ये तो अ, वास्तव में बहुत अ, बड़ी रहस्य की बात आपने बताई है। तो अच्छा लगा गुप्ता जी ये बातें आपसे जान करके, और भी अगले एपिसोड में आपसे और भी बातें जानेंगे। दरअसल ये जो अ, इसका जो एक उद्देश्य है, इस इस एपिसोड का उद्देश्य ये है कि जो आजकल के जो बच्चे हैं, जो नई जनरेशन के जो बच्चे हैं, उनको ये सारी चीज़ों के साथ में कनेक्ट करना, उनको ये बताना कि इसका महत्व क्या है, इसका इम्पोर्टेंस क्या है, और and they can really relate this. And if you see in today's era, their parents also not aware, उनको भी नहीं पता कि इन चीज़ों का महत्व क्या है, इसका इंपॉर्टेंस क्या है।
right.
तो अ, दोस्तों अगर आप इसको देख रहे हैं तो मेरा निवेदन है कि आपके परिवार में अगर बच्चे हैं तो उनको ये ज़रूर दिखाइए और इस वीडियो को जितना हो सकता है शेयर कीजिए, ताकि लोगों को वास्तव में अपने संस्कृति, अपने कल्चर, अपना इतिहास के अंदर जो रहस्यमयी जो बातें छुपी हुई हैं, जो बड़ी काम की हो सकती हैं हमारे लिए, कि मंदिरों के पास जाना वो एक ऊर्जा के केंद्र होते हैं, वहाँ जाने के बाद एक सकारात्मक ऊर्जा शरीर के अंदर आती है। तो वो कोई व्यक्ति कितना ही निराश परेशान क्यों ना हो, उसको लगता है कि नहीं, कुछ वापस से वो री एनर्जाइज हो सकता है। तो ये सारे वैज्ञानिक कारणों को हम और जानेंगे। और आज हमने जाना कि रानी की बाव बेसिकली क्या है और किस तरीके से उसके बारे में हुई, मंदिरों के बारे में जाना कि क्यों ज़रूरी है, और आने वाले समय में हम अभी आने वाले एपिसोड्स में इसके बारे में और जानेंगे। तो इसी के साथ thank you so much for watching. Gupta ji बहुत बहुत धन्यवाद आपका समय निकालने के लिए।
धन्यवाद।
दरअसल बड़ा अच्छा लगता है जब आप ये सुनाते हैं, तो मैंने सोचा कि क्यों ना हमारे जो दर्शक हैं उनको भी इसका लाभ दिया जाए।
Thank you,
और ये चीज़ें जो है, ये डिजिटल जो मीडिया होता है ये हमेशा परसिस्टेंट करता है। ये जो वीडियो एक बार यूट्यूब पे आ गया तो वो हमेशा के लिए हो गया। तो पता नहीं है कि आने वाले समय में कौन इसको वीडियो को देख करके उसके बारे में समझ पाए, जान पाए। और अभी इतिहास में जो हुआ है वर्तमान समय में हम उसको जान नहीं सकते, एक्चुअली पहचान नहीं सकते, क्योंकि इतना परिवर्तन हो चुका है, इतना ट्रांसफॉर्म हो चुकी हैं चीज़ें कि वो जो पुराने समय की जो चीज़ें थी वो आज पता नहीं कहाँ चली गई। और ये जो हमको हमारे जो पुराने इतिहास में जो आज़ादी मिली है, या ऐसे हमारे जो जो पूर्वज हैं जिन्होंने जो संघर्ष किया, शायद हमको उसकी अनुभूति भी नहीं हो पाती है, क्योंकि जिस तरीके से उन्होंने ज़िंदगी जी है। तो इसी के साथ बहुत बहुत धन्यवाद आने के लिए, अपना समय निकालने के लिए।
thank you,
आशा करेंगे कि आप अगले एपिसोड में फिर आएँ और फिर हमारे जितने भी जो दर्शक हैं उनको इसके बारे में बताएं।
thank you.
Thank you so much.